नमस्कार, आप देख रहे हैं mobile news 24 और मैं हूं रूबी नेगी और वक्त हो चुका है दोपहर की फटाफट खबरों का।
प्याज की कीमतें इन दिनों आसमान छू रही है और लोगों की थाली से प्याज काफी दूर हो गया है। आंध्र प्रदेश में इस बीच प्याज की कीमतें 250 रुपए प्रति किलोग्राम तक बढ़ गई है, जबकि हैदराबाद में ठेला विक्रेता इसे 85 रुपए प्रति किलो के हिसाब से बेच रहे हैं। गौरतलब है कि सरकार प्याज की कीमतों को नियंत्रित करने का हर प्रयास कर रही है, पर इसका असर फिलहाल बाजार पर नहीं दिख रहा है। झारखंड में विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi के एक बयान पर संज्ञान लेते हुए चुनाव आयोग ने राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी से मामले की रिपोर्ट मांगी है। आयोग के एक अधिकारी ने बताया कि इस मामले की शिकायत मिलने पर आयोग ने राज्य के सीईओ से गांधी के बयान के बारे में घटनाओं की सिलसिलेवार जानकारी मांगी है। अधिकारी द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक इसमें सीईओ को बताना होगा कि rahul gandhi ने कब, कहां और किस संदर्भ में बयान दिया था। कर्नाटक में 2 और उप मुख्यमंत्री बनाए जा सकते हैं और माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा जल्द ही कैबिनेट का विस्तार करने वाले हैं। सूत्रों की माने तो 20 दिसंबर के बाद इसकी घोषणा हो सकती है। गौरतलब है कि कैबिनेट में पहले से ही 3 उप मुख्यमंत्री हैं। राजधानी दिल्ली में आज पेट्रोल की कीमतों में आज 5 पैसे की कमी आई है, जिसके कारण आज दिल्ली में पेट्रोल 74.69 रुपए का मिल रहा है। वहीं डीजल की कीमतों में कोई बदलाव न होने के कारण दिल्ली में आज प्रति लीटर डीजल 66.4 पर उपलब्ध है। 1 फरवरी 2020 को पेश होने वाले आम बजट के लिए आज से प्री बजट बैठक शुरू होने जा रही है। आज होने वाली पहली बैठक में स्टार्टअप, फिटनेस और डिजिटल सेक्टर से जुड़े लोगों के साथ चर्चा होगी। वहीं दूसरे भाग में फाइनेंशियल सेक्टर और कैपिटल मार्केट के प्रतिनिधियों के साथ होगी। आपको बता दें कि सभी बैठकों की अध्यक्षता वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण करेंगी। राष्ट्रपति भवन द्वारा सूचना दी गई है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नागालैंड के राज्यपाल RN Ravi को मेघालय के राज्यपाल का अतिरिक्त जिम्मा सौंपा है। आपको बता दें कि मेघालय के राज्यपाल तथागत रॉय इन दिनों अवकाश पर हैं, जहां राष्ट्रपति ने नागालैंड के राज्यपाल को मेघालय का भी प्रभार सौंपा है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि अभिभावक बच्चों पर पढ़ाई का बोझ न डालें, बल्कि उन्हें दोस्त बनकर पढ़ाएं। इससे वह ज्यादा अच्छा सीखेंगे और नाम रोशन करेंगे। आपको बता दें कि वे अंबेडकर स्टेडियम में दक्षिणी दिल्ली नगर निगम द्वारा आयोजित सहभागिता कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उत्तर प्रदेश में 2 साल बाद होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए Bjp ने अभी से अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके तहत पार्टी ने संगठन को मजबूत बनाने के लिए खास प्लान तैयार किया है, जहां प्रदेश के गांव-गांव में जाकर डबल इंजन वाली मोदी योगी सरकार के कामकाज पर प्रचार करेगी। मौसम के बदले मिजाज को देखते हुए भोपाल में बच्चों की सुविधा को देखते हुए स्कूलों का टाइम टेबल बदल दिया गया है और कलेक्टर ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। आदेश के मुताबिक अब 8वीं तक के स्कूल सुबह 8:30 बजे से पहले नहीं शुरू होंगे।
राष्ट्रीय गंगा परिषद के तहत गंगा को अर्थ गंगा की तरफ ले जाने की मुहिम शुरू हो गई है। शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां गंगा को धर्म संस्कृति के रूप में विकसित करने के साथ उसे अर्थ से जोड़ने पर जोर दिया था। इस कड़ी में अब शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों की गंगा समितियों का गठन किया जाएगा। शिमला शहर को कल नए मेयर और डिप्टी मेयर मिल जाएंगे। इससे पहले आज इन पदों के दावेदारों पर फैसला लिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां आज शाम तक दावेदार तय कर देंगी। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने मेट्रो ट्रेन के परिचालन के सामान्य होने की घोषणा की है। गौरतलब है कि इससे पहले नागरिकता संशोधन अधिनियम को लेकर हुए मामले को देखते हुए राष्ट्रीय राजधानी में 15 मेट्रो स्टेशनों के गेट बंद कर दिए गए थे। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट बुधवार को सुनवाई करेगा। त्रिपुरा के महाराजा और कमल हासन की पार्टी MNM ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर इस पूरे मामले पर जल्द सुप्रीम की मांग की थी। गौरतलब है कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर अब तक सुप्रीम कोर्ट में करीब 1.5 दर्जन याचिकाएं दायर हो चुकी हैं। दिल्ली NCR में वायु प्रदूषण मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होने जा रही है, जहां पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से ताजा रिपोर्ट तलब की थी। इसके साथ ही कोर्ट ने दिल्ली NCR में निर्माण कार्यों पर लगे पूर्ण प्रतिबंध में ढील देते हुए सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक निर्माण कार्य की इजाजत दे दी थी। कांग्रेस नेता rahul gandhi द्वारा दिल्ली में रामलीला मैदान में आयोजित भारत बचाओ रैली के दौरान गांधी सावरकर वाले बयान पर चर्चा जोरों पर है। इसी बीच आज नागपुर में विधानसभा के शीतकालीन सत्र के लिए Bjp के सभी विधायक मैं भी सावरकर लिखी टोपी पहनकर पहुंचे थे। गौरतलब है कि महाराष्ट्र विधानसभा के शीतकालीन सत्र की शुरुआत आज से नागपुर में हो रही है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने नागरिक संशोधन कानून को भारत सरकार की अहम उपलब्धि बताते हुए कहा कि मोदी सरकार की स्पष्ट नीति के कारण ही नागरिक संशोधन विधेयक संसद में पारित हो सका है। गौरतलब है कि नागरिकता संशोधन विधेयक राज्यसभा और लोकसभा दोनों में पास होने और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद अब कानून बन गया है। पंजाब में रेलवे डिवीजन फिरोजपुर ने वातानुकूलित विभाग के 115 कर्मियों की सूची तैयार की है, जिसमें से डिफॉल्टर रेल कर्मियों को जबरन सेवानिवृत्त करने की तैयारी है। फिरोजपुर डिवीजन इलेक्ट्रिकल विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि रेलवे दिल्ली हेडक्वार्टर के अधिकारियों ने एक स्कीम लागू की है। इसके तहत 55 साल की आयु पूरी करने वाले और 30 साल की सर्विस पूरी कर चुके रेल कर्मियों का बायोडेटा मांगा है। झारखंड विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आज चौथे चरण के लिए मतदान हो रहा है। मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए पोलिंग बूथों के बाहर लंबी लंबी कतारों में लगे हैं, जहां आज 15 विधानसभा सीटों पर शांतिपूर्ण मतदान हो रहा है। आपको बता दें कि झारखंड विधानसभा चुनाव के परिणामों की घोषणा 23 दिसंबर को होगी।
आरजेडी नेता और बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कल विशेष अनुमति पर रांची स्थित रिम्स में जाकर अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की। मुलाकात के बाद तेजस्वी यादव ने कहा कि उनके पिता लालू प्रसाद यादव की तबीयत ठीक नहीं है। वीर सावरकर को लेकर कांग्रेस नेता rahul gandhi के बयान पर चर्चा जारी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और शिवसेना के सुप्रीमो udhav thakre ने नागपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए udhav thakre ने कहा कि शिवसेना कांग्रेस एनसीपी गठबंधन की सरकार कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के आधार पर काम कर रही है, न कि विचारधारा के आधार पर। सावरकर पर हमारा रुख पहले जैसा है।
तो यह थी अब तक की fatafat khabren और ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप भी रह सकें देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट।